तो बच्चों, इस एक्टिविटी से हमने जाना कि एक वृत्ताकार धारावाही लूप के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र किस प्रकार होता है। तो हमने देखा कि वृत्तीय चालक तार के लंबवत यदि हम लोहे के चूर्ण को फैलाते हैं तो एक निश्चित आकृति से वो अपने आप को अरेंज कर रहे हैं और ये वृत्ताकार लूप के रूप में है। यदि हम लोहे का चूर्ण ना लेकर चुंबकीय सुई की सहायता से भी चुंबकीय बल रेखाएँ खींचने की कोशिश करें तो भी वो समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में होंगी इन तार के चारों ओर। और यदि हम केंद्र में देखें तो ये समांतर रेखाओं के रूप में होगी। तो यूँ कह सकते हैं कि इस वृत्त के केंद्र में जो चुंबकीय बल रेखाएँ होती हैं वो समांतर हो जाती हैं, लेकिन इस वृत्त की परिधि पर यदि हम देखें तो वो समकेंद्रीय वृत्तों के रूप में होती है। और इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आप राइट हैंड थंब रूल से देख सकते हैं। यदि इस वृत्तीय तार में क्लॉकवाइज धारा बह रही है तो इसके अनुसार यदि आप लेफ्ट साइड देखें तो ये जो लूप है वृत्ताकार, इनमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसी होगी? आप अंगूठे को ऊपर की तरफ लेंगे और उंगलियों को मोड़ने की कोशिश करेंगे तो यहाँ देख रहे हैं हम कि उंगलियां अंदर की ओर जा रही हैं, इस बोर्ड के अंदर जा रही हैं। और यदि आप अपनी कॉपी में बनाएंगे तो आपकी कॉपी के कागज तल के लंबवत अंदर की ओर जाएंगी। और यदि हम उस तरफ देखें, अब वहाँ पर धारा नीचे की ओर आ रही है। अब नीचे की ओर आएगी तो हम अंगूठा नीचे की ओर करेंगे और इस तार को पकड़ने की कोशिश करेंगे तो यहाँ मेरी उंगलियां अंदर से बाहर की ओर आ रही हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर जो समकेंद्रीय लूप बन रहे हैं, वृत्त बन रहे हैं, उनमें दिशा इस तरीके से दी जा सकती है। और सेंटर में हम देखें तो ये चुंबकीय क्षेत्र बाहर से अंदर की ओर जा रहा है, इस बोर्ड के तल के लंबवत, और आपके कॉपी में कागज तल के लंबवत नीचे की ओर होगी यदि धारा की दिशा क्लॉकवाइज है। और एंटी क्लॉकवाइज हुई तभी भी आप इस राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करके चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आसानी से बता सकते हैं। अब बच्चों, हम एक रिंग ना लेकर ऐसे बहुत सारे फेरे लेते हैं। हम एक परिनालिका का निर्माण करते हैं। एक्चुअली परिनालिका बनाने के लिए हम विद्युत रोधी पदार्थ लेते हैं जो कि बेलनाकार आकृति का होता है और उसके ऊपर हम तांबे की तार को लपेटते जाते हैं और इस प्रकार स्प्रिंग के जैसा स्ट्रक्चर हमको मिलता है जिसे हम परिनालिका के नाम से जानते हैं। ये तांबे के तार भी विद्युत रोधी होते हैं, मतलब एक दूसरे से चिपके हुए नहीं होते। और जब इसमें से धारा प्रवाहित की जाती है तो इसमें उत्पन्न होता है चुंबकीय क्षेत्र।
हमने एक वृत्ताकार धारावाही लूप के कारण चुंबकीय क्षेत्र देखा, उसकी दिशा देखी। हमने ये देखा था कि वृत्ताकार कुंडली में उसके तार की परिधि में जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो वृत्ताकार समकेंद्रीय लूप के रूप में होता है, लेकिन सेंटर पे वो समांतर रेखाओं के रूप में हो जाता है। एक वृत्ताकार धारावाही चालक के पास यदि दूसरा वृत्ताकार धारावाही चालक ला दिया जाए तो इसके चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे को प्रभावित करेंगे और इनकी आकृति परिवर्तित होने लगेगी। और इस प्रकार कई वृत्ताकार धारावाही चालक यदि हम पास-पास लाते जाएं तो इनकी आकृति में परिवर्तन हो जाएगा। तो इस परिनालिका का चुंबकीय क्षेत्र कुछ इस प्रकार दिखता है और यदि इसकी तुलना हम किसी दंड चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र से करें तो ये दोनों एक जैसी ही दिख रही हैं। किसी दंड चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, एक उत्तरी ध्रुव और दूसरा दक्षिणी ध्रुव। और चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से निकलती हुई दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं और चुंबक के अंदर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव में, और इस प्रकार ये बंद वक्र का निर्माण करती है। यहाँ पर इस परिनालिका में भी ये चुंबकीय बल रेखाएं कुछ इसी तरह से हमको दिखाई दे रही हैं, पर इस परिनालिका में तो कोई उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव नहीं दिखा था हमें। लेकिन यहाँ पर यदि बल रेखाएं निकलकर प्रवेश कर रही हैं एक छोर से दूसरे छोर में परिनालिका के, इसका मतलब यहाँ पर भी दो ध्रुव होंगे, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो परिनालिका के उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को किस प्रकार पहचाना जाता है? यदि हम परिनालिका को देखें जिसमें धारा प्रवाहित हो रही है, तो एक ओर से देखें तो धारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रवाहित हो रही है, जबकि दूसरे छोर से हम देखें तो धारा एंटी क्लॉकवाइज प्रवाहित होती नजर आती है। अब धारा जिस हिस्से में क्लॉकवाइज प्रवाहित होती है वो छोर दक्षिणी ध्रुव की तरह कार्य करता है और परिनालिका के जिस छोर पे धारा एंटी क्लॉकवाइज प्रवाहित होती नजर आती है वो छोर नॉर्थ ध्रुव की तरह कार्य करता है। और बच्चों, इसको याद रखना बहुत ही सरल है। यदि आप कभी कंफ्यूज हो जाएं कौन सा छोर उत्तरी ध्रुव की तरह कार्य कर रहा है और कौन सा ध्रुव दक्षिणी ध्रुव की तरह, तो आप इस चित्र को याद रखें। हमने यहाँ दो गोले बनाए हैं। एक गोले में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमने तीन का तीर का निशान डाला है और दूसरे गोले में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तीर का निशान डाला है। अब इन दोनों गोलों को हम बीच से कट कर देते हैं। अब बीच से कट करने के बाद इसकी आकृति को हम देखते हैं। जिस गोले में धारा क्लॉकवाइज दिशा में यानी घड़ी की सुई की दिशा में प्रवाहित हो रही थी, वहां पर एस आकृति बन रही है, यानी कि ये छोर साउथ ध्रुव की तरह, दक्षिणी ध्रुव की तरह कार्य करेगा।
और यहाँ पर हम देख रहे हैं वह गोला जिसमें धारा एंटी क्लॉकवाइज दिशा में यानी घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही थी। यहाँ पर हमें एन आकृति प्राप्त हो रही है। इनको हम जोड़ेंगे तो एन आकृति प्राप्त हो रही है। तो जिस हिस्से में धारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रवाहित होती है वो उत्तरी ध्रुव की तरह कार्य करता है, यानी कि नॉर्थ पोल की तरह। और एक परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान होता है, क्योंकि यहाँ पर आप चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा देखोगे तो वो एक ही होगी और ये सारे समांतर रेखाओं के रूप में होंगे। तो इस परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र बहुत ही स्ट्रांग होता है और एक समान चुंबकीय क्षेत्र होता है और इसका इस्तेमाल किया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाने में। बच्चों, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट्स या कि, यानी कि विद्युत चुंबक ऐसे चुंबक होते हैं जो कि विद्युत की सहायता से बनाए जाते हैं। रिले स्विच का नाम आपने सुना होगा। ये रिले स्विच एक्चुअली विद्युत चुंबक ही होते हैं। मतलब ये तब तक चुंबक की तरह कार्य करते हैं जब तक इस परिनालिका से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, क्योंकि हम जानते हैं कि एक धारावाही परिनालिका चुंबक की तरह व्यवहार करती है और उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान और तीव्र होता है। अब इस परिनालिका के अंदर यदि हम कोई लोहे का टुकड़ा रख दें, हम जानते हैं लोहे में चुंबकीय गुण होता है, यानी कि वो चुंबकीय ओर आकर्षित होता है। तो जब इसके अंदर कोई लोहे का टुकड़ा रख दिया जाता है तो ये लोहा कुछ देर के लिए चुंबक की तरह व्यवहार करने लगता है, क्योंकि ये इस परिनालिका के चुंबकीय प्रभाव में रहता है। और जैसे ही हम इस परिनालिका से धारा को प्रवाहित करना बंद कर देते हैं, वापस वो लोहे के टुकड़े के रूप में काम करता है। तो जब हम लोहे को इस परिनालिका के अंदर रखे हैं, इसमें चुंबकीय गुण उत्पन्न हो गया है, तो यह भी अन्य लोहे की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। लेकिन जैसे ही धारा का प्रवाह बंद हो जाता है, ये वापस लोहे का टुकड़ा बन जाता है। और इस प्रकार हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स का उपयोग कई जगह पर करते हैं, जिसके बारे में आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। इस परिनालिका की सहायता से स्ट्रॉन्ग आर्टिफिशियल मैग्नेट्स बनाए जाते हैं। बच्चों, मैग्नेट दो प्रकार के होते हैं, एक नेचुरल और दूसरा आर्टिफिशियल, प्राकृतिक और कृत्रिम। प्राकृतिक मैग्नेट, जैसे कि मैंने आपको बताया था, यूनान के शहर में जो काली चट्टानें पाई गई थी वही तो प्राकृतिक मैग्नेट थी, पर वो किसी भी आकृति और आकार के होते हैं, इसलिए उनका इस्तेमाल उपकरणों में नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमको जिस साइज़ और शेप के चुंबक की आवश्यकता होती है, ये चट्टानों में वैसे आकृति के साइज़ और शेप के मैग्नेट हमको नहीं मिलते। इसलिए हम जैसी आकृति और आकार के चुंबक चाहिए होते हैं वो बनाते हैं। और बनाते किससे हैं? लोहे के टुकड़ों से। लोहे के टुकड़ों को हम जिस आकृति की चाहिए होती है उस आकृति में काट लेते हैं और उसके बाद उनसे चुंबक बनाया जाता है। चुंबक बनाने के कई तरीके हैं। तो एक तरीका मैंने आपको बताया विद्युत चुंबक, यानी कि धारा को प्रवाहित करके चुंबक का निर्माण करना। अब जिस आकृति का आपको चुंबक बनाना है उस आकृति के हम लोहे के टुकड़े को काट लेते हैं और उसके ऊपर तांबे की तार को लपेट कर यानी कि परिनालिका बना लेते हैं और उसमें से धारा को प्रवाहित करते हैं। जब अत्यधिक धारा बहुत समय के लिए प्रवाहित की जाती है तो इस लोहे के टुकड़े में उत्पन्न चुंबकीय गुण परमानेंट हो जाता है, यानी कि वो स्ट्रॉन्ग चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करते हैं। और यदि कम देर के लिए धारा प्रवाहित की जाती है तो इनका गुण टेम्पररी रहता है, यानी कि ये वीक चुंबक रहते हैं, या फिर यूँ कहे तो इनका प्रभाव तब तक ही रहता है जब तक इसमें से धारा प्रवाहित की जाती है। तो इस प्रकार आर्टिफिशियल चुंबक भी दो प्रकार के होते हैं जो कि परिनालिका की सहायता से बनाए जाते हैं। पहला टेम्पररी मैग्नेट और दूसरा परमानेंट मैग्नेट। तो इस तरह से हम परिनालिका का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बना सकते हैं। वैसे बच्चों, विद्युत चुंबक यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए हम जनरली नर्म लोहे का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि नर्म लोहे का एक विशेष गुण होता है कि वो आसानी से चुंबकित भी हो जाता है और आसानी से विचुंबकित भी हो जाता है। तो जब परिनालिका से धारा प्रवाहित की जाती है तो इस नर्म लोहे का क्रोड बनाकर इस परिनालिका के अंदर रख दिया जाता है। तो जब इसमें से धारा प्रवाहित होती है तो ये नर्म लोहे का टुकड़ा चुंबक की तरह कार्य करता है और जब धारा का प्रवाह बंद हो जाता है तो ये नर्म लोहे का टुकड़ा सिर्फ लोहे की तरह ही काम करता है। तो बच्चों, आपने देखा कि हम किस प्रकार लोहे के टुकड़े में चुंबकीय गुण उत्पन्न कर सकते हैं। पर किसी भी चालक में यदि धारा प्रवाहित हो रही है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और जब इसी चालक को किसी दूसरे चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए तो वो इसका प्रभाव महसूस करेगा, या यूँ कहे कि इस धारावाही चालक पर बल लगेगा। तो इसको समझने के लिए आइए हम एक प्रयोग करते हैं। इस प्रयोग में हमने एल्यूमिनियम की तार ली है और हम देखेंगे कि जब इस एल्यूमिनियम की तार को हम चुंबकीय क्षेत्र में रखेंगे तो इस पर बल लगेगा और इस बल के कारण ये चालक अपनी जगह से हट जाएगा। तो चलो इस प्रयोग का हम कर कर देखते हैं।
तो आइए देखें कि इस चालक पर यह बल किस तरह कार्य करेगा। इसके लिए हमने एक इलेक्ट्रिकल सर्किट बनाया है, जिसमें हमने एक बैटरी जोड़ा है, इसमें कनेक्टिंग वायर जोड़ा है और साथ ही जोड़ा है एक स्विच। जैसे ही हम स्विच को क्लोज करते हैं, यानी सर्किट को पूरा करते हैं, इस परिपथ में से धारा प्रवाहित होगी। अब हम इस तार को एक जगह पर यू शेप में मोड़ देते हैं, ताकि उसमें कोई मूवमेंट हो, उस पर कोई बल लगे तो वो हमको आसानी से नजर आए। अब मान लीजिए इस यू शेप मुड़े हुए चालक तार के पास हम एक चुंबक लाके रखते हैं। हमने यहाँ पर एक नाल चुंबक लिया है। यह नाल चुंबक के जो दो छोर होंगे, यानी कि दो ध्रुव होंगे, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ये इस, अ, तार के दोनों तरफ एक समान चुंबकीय क्षेत्र प्रदान करेंगे। तो यहाँ पर हमने इस नाल चुंबक का उपयोग किया है। अब जैसे इस नाल चुंबक को इस तार के पास लाया जाता है, जब इसमें कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही थी तो तार या यू शेप का मुड़ा हुआ ये अपनी जगह पर था। लेकिन जैसे ही हम परिपथ को क्लोज करते हैं, पूर्ण करते हैं, यानी कि इसमें से धारा प्रवाहित होती है, तो हम देखते हैं कि ये जो यू शेप का जो चालक यहाँ पर मुड़ा हुआ था वो विक्षेपित हो गया। विक्षेपित हो रहा है मतलब वहाँ पर कोई बल कार्य कर रहा है जो उस तार को अपनी दिशा में खींच रहा है। अब इसको और कंफर्म करने के लिए हम चुंबक के ध्रुवों को पलट देते हैं, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को पलट देते हैं। जब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पलट जाएगी तो यकीनन उस बल की दिशा भी विपरीत हो जानी चाहिए। अब देखते हैं कि ये चालक तार किस दिशा में विक्षेपित होता है। जैसे ही हमने सर्किट को पूर्ण किया, हम देख रहे हैं मैग्नेट की ध्रुवता को पलटने के बाद यहाँ पर ये यू शेप का जो तार लटका हुआ था उस पर भी बल की दिशा विपरीत हो गई, क्योंकि ये दूसरे दिशा में विक्षेपित हो गया। इसका मतलब ये कंफर्म हो गया कि जब कोई धारावाही चालक किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर बल कार्य करता है। तो बच्चों, इस प्रयोग से हमने देखा कि जब हम धारा को प्रवाहित कर रहे थे और इस चालक के चारों ओर हमने चुंबकीय क्षेत्र रखा तो उस समय इस चालक पर बल लगा, जिसके कारण ये चालक अपनी जगह से हट गया। और जब हमने धारा की दिशा को विपरीत किया तो चालक दूसरी दिशा में विस्थापित हो गया। इसका मतलब किसी भी धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर उस पर एक बल कार्य करता है। अब ये बल की दिशा क्या होगी, इसको बताया था फ्लेमिंग ने। फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड का नियम।
फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम के अनुसार हम सबसे पहले अपने अंगूठे, तर्जनी और मध्यमा को एक दूसरे के लंबवत, परस्पर लंबवत स्ट्रेच करेंगे। तो आइए पहले हम इन तीनों को परस्पर लंबवत फैलाने की कोशिश करते हैं। अंगूठा ऊपर, तर्जनी सामने की ओर और मध्यमा इस बोर्ड के लंबवत आगे की ओर। तो इस प्रकार मैंने अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा को परस्पर लंबवत फैला लिया है। तार में धारा प्रवाहित हो रही है। धारा को हम आई से दर्शाते हैं और इसे रखा गया है चुंबकीय क्षेत्र में। चुंबकीय क्षेत्र को हम बी से दर्शाते हैं और इसी कारण इस चालक तार पर बल लग रहा है और बल को हम एफ से दर्शाते हैं। इसका मतलब हमारे पास यहाँ पर तीन चीजें हैं, बल, चुंबकीय क्षेत्र और धारा। एफ बी आई, बल मतलब फोर्स, चुंबकीय क्षेत्र को बी से दर्शाया जा रहा है, धारा को आई से। अब एफ बी आई याद रखना हमारे लिए बहुत आसान होगा यदि हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नाम याद रखें। एस बी आई आप हमेशा बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं, तो एस बी आई से ही आप एफ बी आई याद रखिए। अब इसमें से बी तर्जनी है, आई यानी कि धारा मध्यमा है और एफ यानी कि बल ये अंगूठे के द्वारा दर्शाया जाएगा। तो यानी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तर्जनी की ओर होगी, धारा की दिशा मध्यमा की ओर, तो अंगूठा की दिशा उस चालक तार पर लगने वाले बल की दिशा होगी। मान लीजिए यहाँ पर एक, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है और इस प्र-, इस चुंबकीय क्षेत्र में एक धारावाही चालक तार है। यह चालक तार इस प्रकार रखा गया है, इसमें धारा की दिशा नीचे की ओर है। अब ये बताइए कि इस पर बल कैसे लगेगा। आप लोग भी मेरे साथ-साथ अपनी कॉपी में इसे बनाएं। आप अपने कॉपी के तल में चुंबकीय क्षेत्र बनाएंगे, वो भी लेफ्ट से राइट की ओर, और धारा ऊपर से नीचे की ओर। अब हम देखते हैं इस पर बल किस दिशा में लगेगा। तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में सबसे पहले हम अपनी तर्जनी को पॉइंट आउट करेंगे। अब धारा बताने के लिए, धारा चूंकि नीचे की ओर आ रही है और धारा किससे दर्शाया जाता है, मध्यमा से। हम मध्यमा को स्ट्रेच किए और अपनी उंगली को हम इसी के अनुसार नीचे की ओर ही पॉइंट आउट करेंगे। आप भी ऐसा ही करिए। और अब जब हम अंगूठे को फैलाते हैं तो अंगूठा बाहर की ओर आ रहा है इस बोर्ड के लंबवत। और आपका अंगूठा कैसे आया होगा? आपके कॉपी के कागज तल में लंबवत ऊपर की ओर, मेरे यहाँ बोर्ड के लंबवत बाहर की ओर। तो इस प्रकार हम इस धारावाही चालक में लगने वाले बल की दिशा ज्ञात कर सकते हैं। और किसी चालक तार में चुंबकीय क्षेत्र पर रखे जाने में जो बल लगता है, इसी आधार पर हम एक उपकरण का निर्माण करते हैं, जिसे हम विद्युत मोटर के नाम से जानते हैं। ये विद्युत मोटर कहाँ कहाँ आपने देखा है? पंखे में लगा रहता है, मिक्सी में लगा रहता है, वॉशिंग मशीन में लगा रहता है। ये मोटर एक्चुअली एक ऐसा उपकरण है जो कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। जैसे ही हम मोटर को ILECTRICITY देते हैं, मोटर घूमना स्टार्ट करता है। घूमना स्टार्ट कर रहा है यानी कि उसमें आ गई गतिज ऊर्जा, और घूम रहा है इसलिए हम लोग बोलते हैं घूर्णी गतिज ऊर्जा। तो यूँ कह सकते हैं कि विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को घूर्णी गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है या फिर यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अब ये मोटर कैसे बनाया जाता है, इसमें क्या-क्या पार्ट्स होते हैं, आइए इसे देखते हैं। जब हम चुंबकीय क्षेत्र में एक लोहे की तार या छड़ रखते हैं तो क्या होगा? चूंकि लोहा चुंबकीय पदार्थ है, इसलिए ये चुंबकीय क्षेत्र में विक्षेपित होगा, यानी कि वो अपनी जगह से हिल भी सकता है। यदि बल का परिणाम ज़्यादा हुआ तो उसकी पोजीशन में चेंजेस भी आ सकते हैं। लेकिन यदि इस चुंबकीय क्षेत्र में मैं एक एल्यूमिनियम की छड़ लूं तो क्या होगा? क्या ये एल्यूमिनियम की छड़ विक्षेपित होगी? इसमें कोई विस्थापन होगा? चूंकि एल्यूमिनियम अचुंबकीय पदार्थ है तो चुंबक के प्रभाव के कारण तो इसमें कोई भी विस्थापन नहीं होगा और ये एल्यूमिनियम की छड़ अपनी ही जगह पर रहेगी। लेकिन ये देखा गया है कि यदि इसी छड़ में से धारा को प्रवाहित कर दिया जाए तो इस एल्यूमिनियम के छड़ में भी विस्थापन हो जाता है, यानी इस एल्यूमिनियम के छड़ में कोई ना कोई बल लग रहा होगा, तभी तो इसमें विस्थापन हो रहा है। ये बल किस तरह से कार्य करता है, आइए इसको एक एनिमेशन के जरिए समझते हैं। तो आइए देखें कि इस चालक पर यह बल किस तरह कार्य करेगा। इसके लिए हमने एक इलेक्ट्रिकल सर्किट बनाया है जिसमें हमने एक बैटरी जोड़ा है, इसमें कनेक्टिंग वायर जोड़ा है और साथ ही जोड़ा है एक स्विच। जैसे ही हम स्विच को क्लोज करते हैं यानी सर्किट को पूरा करते हैं, इस परिपथ में से धारा प्रवाहित होगी। अब हम इस तार को एक जगह पर यू शेप में मोड़ देते हैं ताकि उसमें कोई मूवमेंट हो, उस पर कोई बल लगे तो वो हमको आसानी से नजर आए।
अब मान लीजिए इस यू शेप मुड़े हुए चालक तार के पास हम एक चुंबक लाके रखते हैं। हमने यहाँ पर एक नाल चुंबक लिया है। या नाल चुंबक के जो दो छोर होंगे, यानी कि दो ध्रुव होंगे, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, ये इस तार के दोनों तरफ एक समान चुंबकीय क्षेत्र प्रदान करेंगे। तो यहाँ पर हमने इस नाल चुंबक का उपयोग किया है। अब जैसे इस नाल चुंबक को इस तार के पास लाया जाता है, जब इसमें कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही थी तो तार या यू शेप का मुड़ा हुआ ये अपनी जगह पर था। लेकिन जैसे ही हम परिपथ को क्लोज करते हैं, पूर्ण करते हैं, यानी कि इसमें से धारा प्रवाहित होती है, तो हम देखते हैं कि ये जो यू शेप का जो चालक यहाँ पर मुड़ा हुआ था वो विक्षेपित हो गया। विक्षेपित हो रहा है मतलब वहाँ पर कोई बल कार्य कर रहा है जो उस तार को अपनी दिशा में खींच रहा है। अब इसको और कंफर्म करने के लिए हम चुंबक के ध्रुवों को पलट देते हैं, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को पलट देते हैं। जब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पलट जाएगी तो यकीनन उस बल की दिशा भी विपरीत हो जानी चाहिए। अब देखते हैं कि ये चालक तार किस दिशा में विक्षेपित होता है। जैसे ही हमने सर्किट को पूर्ण किया, हम देख रहे हैं मैग्नेट की ध्रुवता को पलटने के बाद यहाँ पर ये यू शेप का जो तार लटका हुआ था उस पर भी बल की दिशा विपरीत हो गई, क्योंकि ये दूसरे दिशा में विक्षेपित हो गया। इसका मतलब ये कंफर्म हो गया कि जब कोई धारावाही चालक किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर बल कार्य करता है। तो बच्चों, इस एनिमेशन में हमने देखा कि इस चालक तार में जब धारा को प्रवाहित किया जा रहा था तो इसमें विस्थापन हो रहा था, इसमें बल लगने के कारण ये अपनी जगह से हिल जा रही थी। और हमने देखा कि जब हम धारा की दिशा को विपरीत कर रहे हैं तो इसमें विपरीत दिशा में विस्थापन हो रहा है। तो यूँ कह सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई चालक में धारा प्रवाहित की जाती है तो उसमें बल लगता है। और बच्चों, सबसे पहले इस बल के बारे में वैज्ञानिक लॉरेंज ने बताया था, इसलिए उनके नाम के आधार पर इस बल को हम लॉरेंज बल के नाम से जानते हैं। और इस लॉरेंज बल की दिशा फ्लेमिंग ने बताई। फ्लेमिंग ने लॉरेंज बल की दिशा को बताने के लिए अपने लेफ्ट हैंड का रूल दिया और फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के रूल के अनुसार सबसे पहले हम अपने अंगूठे को, तर्जनी को और मध्यमा को फैलाएँगे इस प्रकार कि तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो और ये तीनों ही अलग-अलग राशियों को दर्शाएँगे। हमारे पास यहाँ पे तीन राशियाँ हैं। पहला तो चुंबकीय क्षेत्र, दूसरा उस चालक तार में प्रवाहित होने वाली धारा और तीसरा उस चालक तार पर लगने वाला बल।
इसको हम सिंपल तरीके से याद करते हैं। आपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का नाम सुना है बच्चों? इसको शॉर्ट फॉर्म में हम एस बी आई बोलते हैं। बस उसी को याद रखते हुए हम एफ बी आई याद रखते हैं। एफ मतलब फोर्स, बी मतलब चुंबकीय क्षेत्र और आई मतलब धारा। यदि आपकी तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाती है, मध्यमा धारा की दिशा को दर्शाती है, तो अंगूठा को यदि हम ओपन करें तो ये अंगूठा की दिशा ये उस चालक तार पर लगने वाले बल की दिशा होगी। ये हम देख सकते हैं बच्चों कि ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हैं, तर्जनी के लंबवत मध्यमा और इन दोनों के लंबवत अंगूठा। तो हमेशा हम अपने हाथ को इस प्रकार परस्पर लंबवत फैलाते हैं। अब मान लीजिए हमारे पास एक चालक तार है जिसमें धारा ऊपर से नीचे की ओर प्रवाहित हो रही है, और यदि आप इसको इमेजिन करें तो ये आपके कॉपी के कागज तल में ऊपर से नीचे की ओर होगी। मान लीजिए इसमें चुंबकीय क्षेत्र लेफ्ट से राइट की ओर लगाया जा रहा है। आपकी कॉपी के भी कागज तल में आप देखेंगे लेफ्ट से राइट होगा। अब इसमें लगने वाले फोर्स की दिशा हम निकालेंगे फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड के नियम से। तो आप भी मेरे साथ साथ इसको करिए। हमने तर्जनी की सहायता से चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाया है जो कि लेफ्ट से राइट है। धारा की दिशा ऊपर से नीचे की ओर है, तो अब मैं मध्यमा को ऊपर से नीचे की ओर स्ट्रेच कर दूंगी। और अब मैं यदि अपना अंगूठा को खोलती हूँ तो इस चालक तार पे लगने वाली बल की दिशा होगी, और यहाँ पर यह अंगूठा बाहर की ओर आ रहा है, यानी कि इस बोर्ड के तल के लंबवत बाहर की ओर। और आपको कैसे प्राप्त हो रहा होगा? आपकी कॉपी के कागज तल के लंबवत ऊपर की ओर, ऐसे ही प्राप्त हुआ होगा आपको। तो इस कंडीशन में हम देख सकते हैं कि इस चालक तार पर लगने वाला बल इस बोर्ड के लंबवत बाहर की ओर होगा। और इसी प्रकार अब धारा की अलग-अलग दिशाओं के लिए भी चालक तार पर लगने वाले बल की दिशा को फ्लेमिंग के उल्टे हाथ के नियम से ज्ञात कर सकते हैं। धारावाही चालक तार पर लगने वाले बल को हमने एनिमेशन के जरिए समझा। आप इसे अपने स्कूल में भी कर सकते हैं, पर जब आप इसे स्कूल में करेंगे तो आप अपने टीचर्स की सहायता ज़रूर लें या फिर टीचर्स की निगरानी में ही एक्सपेरिमेंट करें। तो आइए देखिए कि हम किस तरीके से इस एक्टिविटी को अपने आसपास की पाई जाने वाली चीज़ों की सहायता से आसानी से कर सकते हैं।
बच्चों, चुंबकीय क्षेत्र में रखे किसी धारावाही चालक पर बल के प्रभाव को हम एक क्रियाकलाप के माध्यम से समझेंगे। चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई धारावाही चालक रखा होता है तो उस पर बल आरोपित होता है। उस बल की दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से दी जाती है। चलिए हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम को समझ लेते हैं। इसके लिए हमें बाएं हाथ की इन तीन उंगलियों की आवश्यकता होगी। ये है अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा।
इसे हमें पहले इस प्रकार व्यवस्थित कर लेना है कि ये तीनों परस्पर लंबवत हो। अब तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है, मध्यमा विद्युत धारा की दिशा को बताती है। तब उस स्थिति में धारावाही चालक की जो दिशा होगी वो अंगूठे की दिशा में होती है। इस नियम को हम एक उपकरण की सहायता से अच्छी तरह समझ सकते हैं। देखिए, मेरे पास यहाँ एक उपकरण है। यहाँ ये गोल चुंबक लगे हुए हैं और इन चुंबकों के चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा है वो लंबवत ऊपर की ओर है। इसके साथ ही यहाँ ये तांबे की दो तार है और इनसे एक विद्युत परिपथ बना हुआ है। इस तार को हमने ए और इसे बी नाम दिया हुआ है। हम धारा की जो दिशा है, विद्युत धारा की दिशा को बदलने के लिए यहाँ पर एक स्विच है। इस स्विच से हम धारा की दिशा में परिवर्तन कर सकते हैं और यहाँ पर विद्युत धारा को प्रवाहित करने के लिए ये स्विच हमारे पास है। साथ ही ये तांबे की जो पाइप है, छोटी सी पाइप, इसे हम धारावाही चालक के रूप में उपयोग करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम क्रियाकलाप शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने ये धारावाही चालक को यहाँ रख दिया है। अब हम दिशाओं की बात कर लें तो देखिए, सबसे पहले ये हो गई चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। ये हम कर रहे हैं, अभी हम इस स्विच की सहायता से इस विद्युत धारा की दिशा को ए से बी, यानी कि इस तार से इस तार की ओर, ये इसके लिए हम माध्यम का उपयोग कर रहे हैं इसका। इसकी सहायता से तांबे के जो पाइप है उसकी सहायता से धारा की जो दिशा होगी वह ए से बी की ओर रख रहे हैं। तब फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार इस चालक पर जो बल लगना चाहिए वो कौन सी दिशा में लगना चाहिए? अंगूठे की दिशा में। चलिए करके देखते हैं। अब हम यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं। ये देखिए, तो जो चालक है वो इस दिशा में गति करने लगा, क्योंकि इस पे इस दिशा में बल लग रहा है जो कि अंगूठे की दिशा है, यानी कि फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम यहाँ लागू हो रहा है। चलिए एक काम करते हैं, हम विद्युत धारा की दिशा को बदल कर देखते हैं। इसके लिए मैं इस उपकरण को थोड़ा इस प्रकार व्यवस्थित कर ले रही हूँ। ठीक है, अब देखिए इसे वापस से हमने इसी प्रकार रख दिया है और अब धारा की दिशा को बदलने के लिए इस स्विच का इस्तेमाल करेंगे और इसे हम बी से ए की ओर रख रहे हैं। बी से ए की ओर रख लिया। अब देखिए यहाँ पर पुनः दिशाओं की बात कर लें और यहाँ पर इसे रख लेते हैं। चलिए अब हम यहाँ पर देखिए वापस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा लंबवत और धारा की दिशा हम किस तरफ कर रहे हैं? बी से ए की ओर। तब इस चालक को किस ओर गति करना चाहिए, कहाँ पर बल लगेगा, किस दिशा में बल लगेगा? ये अंगूठे की दिशा पर बल लगना चाहिए। ठीक है, चलिए फिर से धारा प्रवाहित करके देखें। ये देखिए, तो ये जो चालक है, ये अंगूठे की दिशा में चलने लगा, यानी कि उस पर इस दिशा में बल लग रहा था। तो फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम यहाँ पर भी लागू हो रहा है। इस प्रकार हमने इस क्रियाकलाप के माध्यम से फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम को अच्छी तरह से समझा। समझ आया ना आपको?